नमस्कार, मैं आपको प्रसिद लेखकों की कहानिया सुनाती हूँ. कहानी जो कभी नहीं होती पूरानी. कहानिया हमारी कल्पना सीलता और क्रियेटिवीटी को बढ़ाती हैं. बस इतना ध्यान रखें कि सिर्फ वैसी ही कहानिया सुने और सुनाएं, जो हमें कुछ अच्छा सिखाएं. तो आईए, आज सुनिये हरी संकर परसाय जी की व्यंग कहानी दो नाक वाले लोग. मैं उन्हें समझा रहा था कि लड़की के साधे में टीम टाम के व्यर्थ खर्च मत करो. पर वे बुजुर्ग कह रहे थे, आप ठीक कहते हैं, मगर रिष्टेदारों में नाक कट जाएगी. नाक उनकी काफी लंबी थी. मेरा ख्याल है, नाक की हिफाज़त सबसे ज्यादा इसी देश में होती है. और या तो नाक बहुत नर्म होती है, या छूरा तेज, जिससे चोटी सी बात से भी नाक कर जाती है. चोटे आदमी के नाक बहुत नाजुक होती है, या चोटा आदमी नाक को छिपा कर क्यो नहीं रखता? कुछ बड़े आदमी जिनकी हैसियत है इस पात की नाक लगवा लेते हैं और चमड़े कर रंग चड़वा लेते हैं काला बाजार में जेल हो आए हैं औरत खुले आम दूसरे के साथ बॉक्स में सिनेमा देखती है लड़की का सारवजनिक गर्वपात हो चुका है लोग उस तरह लिये नाक काटने को भूम रहे हैं मगर काटें कैसे नाक तो इस टील की है चेहरे पर पहले जैसी ही फिट है और सुभा बढ़ा रही है अस्मगलिंग में पकड़े गए हैं हतकड़ी पड़ी है बाजार में से ले जाये जा रहे हैं लोग नाक काटने को उत्सुक हैं पर वे नाक को तिजोडी में रखकर अस्मगलिंग करने गए थे पुलिस को खिला पिला कर बरी होकर लोटेंगे और नाक फिर पहन लेंगे जो बहुत होसियार हैं वे नाक को तलवे में रखते हैं तुम सारे सरीर में ढूंडो नाक ही नहीं मिलती नातिन की उम्र की दो लड़कियों से बलातकार कर चुके हैं जाल साजी और बैंक को धोखा देने में पकड़े जा चुके हैं लोग नाक काटने को उताव ले हैं पर नाक मिलती ही नहीं वे तो तलवे में हैं ना कोई जीव सास्त्री अगर नाक की तलास भी कर दे तो तलवे की नाक काटने से क्या होता है नाक तो चेहरे पर की कटे तो कुछ मतलब होता है और जो नाक रखते ही नहीं है उन्हें तो कोई डर ही नहीं है दो छेद हैं जिन से सांस ले लेते हैं कुछ नाकें गुलाब के पौधे की तरह होती है कलम कर दो तो और अच्छी साका बढ़ती है और फूल भी बढ़िया लगते है मैंने ऐसी फूल वाली खुस्बुदार नाकें बहुत देखी है जब खुस्बुख कम होने लगती है ये फिर कलम करा लेते है जैसे किसी औरत को छेड़ दिया और जूते खा गए जूते खा गए? अजब मुहावरा है जूते तो मारे जाते है न वे खाए कैसे जाते है मगर भारत वासी इतना भुख मरा है कि जूते भी खा जाता है नाक और तरह से भी बढ़ती है एक दिन एक सज्जन आए बड़े दुखी थे कहने लगे हमारी तो नाक कट गई लड़की ने भाग कर एक विजाती है लड़के से साधी कर ली हम ब्रामण और लड़का कलाल नाक कट गई हमारी मैंने उन्हें समझाया कि कटी नहीं है कलम हुई है तीन चार महीनों में और लंबी बढ़ जाएगी तीन चार महीने बादवे मिले तो खुस थे नाक भी पहले से लंबी हो गई थी मैंने कहा नाक तो पहले से काफी लंबी मालूम होती है वे बोले हाँ कुछ बढ़ गई है काफी लोग कहते हैं आपने बड़ा क्रांतिकारी काम किया कुछ बिरादरी वाले भी कहते हैं इसलिए नाक बढ़ गई है कुछ लोग मैंने देखे हैं जो कई साल अपने सहर की नाक रहे हैं उनकी नाक अगर कट जाए तो सारे सहर की नाक कट जाती है अगर उन्हें संसत का टिकिट ना मिले तो सारा सहर नकटा हो जाता है पर अभी मैं एक सहर गया तो लोगों से पुछा फला साहब के क्या हाल हैं? वे इस सहर की नाक हैं तभी एक मस्खरे ने कहा हाँ साहब वे अभी भी सहर की नाक हैं मगर छीनकी हुई यह विभत्स रस है रस सिधान प्रेमियों को अच्छा लगेगा मगर बात मैं उन सजजन की कर रहा था जो मेरे सामने बैठे थे और लड़की की साधी पुराने ठाट से ही करना चाहते थे पहले वे रईस थे याने मध्यम हैसियत के रईस अब गरीब थे बिगडा रईस और बिगडा घुडा एक तरह के होते हैं दोनों बौखला जाते हैं किस से उधार लेकर खा जाएं ठीकाना नहीं उधर बिगडा घुडा किसे कुचल दे उसका ठीकाना नहीं आदमी को बिगडे रईस और बिगडे घुडे दोनों से दूर रहना चाहिए मैं भर सक कोशिस करता हूँ मैं तो मस्ति से डोलते आते साण को देख कर भी सडक के किनारे की इमारत के बरामदे में चड़ जाता हूँ बड़े भाई साब आ रहे हैं इनका आदर करना चाहिए तो जो भूत पुरु संपन बुजुर्ग मेरे सामने बैठे थे वे प्रगति सील थे लड़की का अंतर जाती विवाह कर रहे थे वे खत्री और लड़का सुद्ध कानने कुब्ज वे खुसी से साधी कर रहे थे पर उनमें विरोधा भास यह था कि साधी ठाट से करना चाहते थे बहुत लोग एक परंपरा से छुटकारा पा लेते हैं पर दुसरी से बंधे रहते हैं रात को सराब की पाटी से किसी इसाई दोस्त के घर से आ रहे हैं मगर रास्ते में हनुमान जी का मंदिर दिख जाए तो थोड़ा तिलक भी सिंदुर का लगा लेंगे मेरा एक घोर नास्तिक मित्र था हम घोमने निकलते तो रास्ते में राम मंदिर देख कर वे कहुटते हरे राम बाद में पच्टाते भी थे तो मैं उन बुजूर को समझा रहा था आपके पास रूपे हैं नहीं आप कर्ज लेकर साधी का ठाट बनाएंगे पर कर्ज चुकाएंगे कहां से जब आपने इतना नया कदम उठाया है कि अंदर जात ये विवाह कर रहे हैं तो विवाह भी नए धंग से कीजिये ना लड़का काने कूबज का है बिरादरी में साधी करता तो कई हजार उसे मिलते लड़के साधी के बजार में मवेसी की तरह बिखते हैं अच्छा मालवी बैल और हर्याना की भैस उची कीमत पर बिखती है लड़का इतना त्याग तो लड़की के प्रेम के लिए कर चुका है फिर भी वे कहता है अदालत चाकर साधी कर लेते हैं बाद में एक पार्टी कर देंगे आप आरे समाजी हैं घंटे भर में रास्ते में आरे समाज मंदिर में वैदिक रीती से साधी कर डालिए फिर तीन-चार सो रुपयों की एक पार्टी दे डालिए लड़के को एक पैसा भी नहीं चाहिए लड़की के कपड़े वगरा मिलाकर साधी एक हजार में हो जाएगी वे कहने लगे हाँ बात आप ठीक कहते हैं मगर रिष्टेदारों को तो बुलाना ही पड़ेगा न फिर जब वे आएंगे तो इज़त के ख्याल से सजावट, खाना, भेट वगरा देनी ही होगी मैंने कहा आपका यहाँ तो कोई रिष्टेदार है नहीं वे हैं कहा उन्होंने जवाब दिया वे पंजाब में हैं पटियाला में ही तीन करीबी रिष्टेदार हैं कुछ दिल्ली में हैं, कुछ आगरा में हैं मैंने कहा जब पटियाला वाले के पास आपका निमंतरन पत्र पहुंचेगा तो पहले वह आपको दस गालियां देगा मई का यह मौसम इतनी गर्मी लोग तड़ा तड़ लू से मर रहे हैं ऐसे में इतना खर्च लगा कर जबलपुर जाओ कोई बिमार हो जाए तो और मुसीवत पट्याला या दिल्ली वाला आपका निमंतरन पत्र पाकर खूस नहीं दुखी होगा निमंतरन पत्र ना मिला तो वह खूस होगा और बाद में बात बनाएगा कहेगा आज कल जी डाक की इतनी गड़बड़ी हो गई है कि निमंतरन पत्र ही नहीं मिला वरना ऐसा हो सकता था कि हम ना आते मैंने फिर कहा देखिए मैं आपसे कहता हूँ कि दूर से रिष्टेदार का निमंतरन पत्र मुझे मिलता है तो मैं घबरा उठता हूँ सोचता हूँ जो ब्रामन ग्यारा रूपे में सनी को उतार दे पचीस रूपेयों में सगोत्र विवाह करा दे मंगली लड़की का मंगल पंद्रह रूपेयों में उठा कर सुक्र के दाइरे में फ्हेंग दे वह लगन सितंबर से लेकर मार्च तक सिमित क्यों नहीं कर देता मई और जुन की भेंकर गर्मी की लगने गोल क्यों नहीं कर देता वह कर सकता है और फिर इसाई और मुसलमानों में जब बिना लगन साधी होती है तो क्या वरवधू मर जाते है आठ प्रकार के विवाहों में जो गंधर विवाह है वह क्या है वह यही साधी है जो आज होने लगा है कि लड़का लड़की भाग कर कहीं साधी कर लेते है इधर लड़की का बाप गुस्से में पुलिस में रिपोर्ट करता है कि अमुक लड़का हमारी नवालिक लड़की को भगा ले गया है मगर कुछ नहीं होता क्योंकि लड़की मैट्रिक का सर्टिफिकेट साथ ले जाती है जिसमें जन्म तारिक होती है वे कहने लगे नहीं जी रिष्टेदारों में नाक कट जाएगी मैंने कहा पटियाला से इतना किराया लगाकर नाक काटने इधर कोई नहीं आएगा फिर पटियाला में कटी नाक को इधर कौन देखेगा काटने पटियाला में वे थोड़ी दिर गुमसुम बैठे रहे मैंने कहा देखिये जी आप चाहें तो मैं पुरोहित हो जाता हूं और घंटे भर में साधी करा देता हूं वे चौके कहने लगे आपको साधी कराने की विधी आती है मैंने कहा हाँ जी ब्रामन का बेटा हूं बुजुर्गों ने सोचा होगा कि लड़का नालायक निकल जाए और किसी काम धंदे के लायक ना रहे तो इसे कम से कम सत्ते नारायन की कथा और विवाह की विधी सीखा दो ये सब मैं बच्पन में ही सीख गया था मैंने कहा और बात ये है कि आजकल कौन संस्कृत समझता है और पंडित क्या कह रहा है इसे भी कौन सुनता है वे तो अम और अह इतना ही जानते है मैं इस तरह मंगल स्लोक पढ़ दू तो भी कोई ध्यान नहीं देगा ओम जेक अंड विल वेंट अप दी हिल टुफेच अपेल आफ वाटरम ओम जेक फैल डाउन और ब्रोक हीज ग्राउन और जिल केम ट्रमलिंग आफ्टरम कुर्यात सदा मंगलम इसे लोग वैदिक मंत्र समझेंगे वे हासने लगे मैंने कहा देखिए लड़का उत्तर प्रदेश का काने कूज है और आप पंजाब के खत्री एक दुसरे के रिष्टेदारों को कोई नहीं जानता आप एक सलाह मेरी मानिये इससे कम में भी निपड़ जाएगा और आपका नाक कटने से बच जाएगी लड़के की पिता की मृत्यू हो चुकी है आप घंटे भर में साधी करवा दिजी फिर रिष्टेदारों को चिठिया लिखिए इधर लड़के की पिता को दिल का तेज दौरा पड़ा डॉक्टरों ने उम्मीद छोड़ दी थी दो तीन घंटे वे किसी तरद जी सकते थे उन्होंने इच्छा प्रकट की कि मृत्यू के पहले लड़के की साधी हो जाए तो मेरी आत्मा को सांती मिल जाएगी लिहाजा उनकी भावना को ध्यान में रखते हुए हमने फौरन साधी कर दी लड़का लड़की वरवधू के रूप में उनके सामने आए उनके चरणों पर सीर रखे उन्होंने इतना ही कहा सुखी रहो और उनके प्रान पखेरो उड़ गए आप माफ करेंगे कि इस मजबूरी के कारण हम आपको साधी में नहीं बुला सके कौन जानता है आपके रिस्तेदारों में कि लड़के की पिता के मिरित्यु कब हुई उन्होंने सोचा फिर बोले तरकीब तो ठीक है जी पर इस तरह की धोखा दड़ी मुझे पसंद नहीं खेर मैं उन्हें काम का आदमी लगा नहीं दूसरे दिन मुझे बाहर जाना पड़ा दो तीन महीने बाद लोटा तो लोगों ने बताया कि उन्होंने सामान और नगत लेकर साधिक कर डाली तीन-चार दिन बाद से ही साहुकार सवेरे से तकाता करने आने लगे रोज उनकी नाक थोड़ी-थोड़ी कटने लगी मैंने पूछा अब क्या हाल है? लोग बोले अब साहुकार आते हैं तो यह देखकर निरास लोट जाते हैं कि काटने को नाक ही नहीं बची मैंने मजाक में कहा साहुकारों से कह दो इनकी दूसरी नाक पटियाला में पूरी रखी है वहाँ जाकर काट लो अभी आप सुन रहे थे हरी संकर परसाई जी की वियंग्यात्मक कहानी दो नाक वाले लोग उम्मीद है कहानी आपको पसंद आई तो कहानी को लाइक कीजिए और चैनल को सबस्क्राइब कीजिए अच्छा तो हम चलते हैं और एक नई कहानी के साथ फिर मिलते हैं धन्यवाद